नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। raj Thackeray की रैली के बाद महाराष्ट्र सरकार एक्शन में, औरंगाबाद रैली के भाषण की टेप सुनकर होगी जांच, हो सकती है कार्रवाई। नवनीत राणा को सेशंस कोर्ट से बड़ा झटका, 4 मई को होगी जमानत याचिका पर फैसला। अमित शाह 4 मई से 3 दिवसीय बंगाल दौरे पर, बढ़ी ममता बनर्जी की मुश्किलें, टीएमसी को मात देने की बनाएंगे रणनीति। कुमार विश्वास को हाईकोर्ट से बड़ी राहत, गिरफ्तारी पर पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने लगाई रोक, सीएम केजरीवाल से जुड़ा है मामला। इमरान खान की हो सकती है गिरफ्तारी, चोर चोर के नारेबाजी के मामले में दर्ज हुई FIR. आज की सबसे पहली खबर raj Thackeray पर। महाराष्ट्र में Hanuman Chalisa का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है और इसी विवाद के बीच कल raj Thackeray ने औरंगाबाद में धुआंधार रैली की, जिससे उद्धव सरकार बौखला गई और raj Thackeray पर एक्शन लेने के मूड में आ गई। पुलिस ने उन्हें रैली के नियम तोड़ने पर धारा एक सौ उनचास के तहत नोटिस दिया है। उनके साथ साथ MNS कार्यकर्ताओं को भी पुलिस ने नोटिस दिया। महाराष्ट्र पुलिस ने raj Thackeray के भाषण की टेप मंगाकर पूरी सुनी जाएगी। इसके बाद लीगल टीम ये देखेगी कि 16 शर्तों का इस रैली में उल्लंघन हुआ है या नहीं। अगर उल्लंघन हुआ है तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है, जिसका फैसला कल होगा। डॉक्टर साहब, उद्धव ठाकरे करना क्या चाहते हैं? बदले की कार्रवाई से पीछे हटेंगे?
देखिए, ये बदले की कार्रवाई मानी जाएगी, लेकिन ये गलती होगी। raj Thackeray ने कल रैली करके एक बात तो साबित कर दिया कि वो महाराष्ट्र की राजनीति के मुख्य धारा में आ चुके हैं। दूसरी बात ये कि कोई भी देख करके कह सकता है कि जो 16 शर्तें दी गई थी उसका तो बहुत ही ज़्यादा उल्लंघन हुआ है।
जी।
अब टेप सुने जा रहे हैं, टेप सुन करके गृह मंत्री जो एनसीपी के हैं उनको समझ में आएगा कि उनके जो सबसे बड़े लीडर हैं शरद पवार, उनके खिलाफ बहुत जहर उगला गया, तो कार्रवाई तो होगी।
जी।
कार्रवाई अगर होगी तो raj Thackeray जीवित हो उठेंगे, उनका राजनीतिक चैप्टर नया शुरू हो जाएगा। वो नवनीत राणा नहीं है कि आप उन्हें जेल के अंदर डाल दें और कोई फर्क नहीं पड़े।
raj Thackeray 5 तारीख को अयोध्या जा रहे हैं, योगी आदित्यनाथ साथ में होंगे और इस बीच ये सारी कार्रवाइयों को देखते हुए एक बड़ा अच्छा फैसला raj Thackeray ने लिया है कि ईद के दिन जो उन्होंने कहा था कि हर मस्जिद के सामने Hanuman Chalisa का कार्यक्रम होगा, उसको एक दिन के लिए पोस्टपोन कर दिया, मतलब 4 तारीख को वो कार्यक्रम होगा।
जी।
उद्धव ठाकरे, उनकी सरकार, गृह मंत्री, ये शुरुआत से ही बदले की कार्रवाई में विश्वास रखते हैं और यही बदले की कार्रवाई ही अघाड़ी सरकार के लिए अब तक सबसे बड़ी मुसीबत बनी हुई है, जिसकी वजह से इनकी साख बिल्कुल रसातल में जाकर के समा चुकी है।
जी डॉक्टर साहब, महाराष्ट्र की राजनीति में कई मुद्दों पर घमासान चल रहा है, जिसमें एक नवनीत राणा का है। नवनीत राणा की जमानत याचिका पर आज कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है, जो कि राणा दंपत्ति के लिए बड़ा झटका है। अब जमानत याचिका पर फैसला 4 मई को दिया जाएगा, लेकिन नवनीत राणा की तबीयत बिगड़ रही है, जिस पर उनके वकील का कहना है कि सही उपचार नहीं दिया जा रहा है। अगर नवनीत राणा को कुछ होता है तो उसके जिम्मेदार आप होंगे। डॉक्टर साहब, तबीयत काफी नासाज है, लेकिन कोर्ट है कि फैसला उसने 4 मई तक के लिए टाल दिया है, क्यों? इसके पीछे की वजह क्या है?
कोर्ट की तरफ से ये वजह बताई जा रही है कि आदेश पूरी तरह से लिख नहीं पाए ये लोग।
जी।
अब कोर्ट ये रीज़न दे रही है तो मानना ही पड़ेगा कि भाई लिखने में बहुत देर लग रही है, बहुत लंबा जजमेंट होगा, इसलिए पूरी तरह से वो लिखा नहीं पाया। लेकिन फिर अनायास ये भी याद आता है कि यही मुंबई शहर है, यहीं मुंबई high court भी है, जहां सलमान खान जेल ना जाएं, इसकी वजह से high court के सारे स्टाफ 9 बजे 10 बजे रात तक रुके थे।
आतंकवादियों के लिए कोर्ट खुलते हैं।
आतंकवादियों के लिए कोर्ट खुल जाता है, बिल्कुल आपने सही कहा। लेकिन Hanuman Chalisa पढ़ने, जो उन्होंने कहीं पढ़ा नहीं, जो जुर्म उन्होंने किया नहीं, उसकी सजा वो भुगत रही है। हो सकता है जज साहब गार्जियन भी होते हैं समाज के, उनको लगा होगा कि अगर ये बाहर गई तो कुछ बवाल हो सकता है, तो ईद के बाद ये फैसला दिया जाए।
जी।
लेकिन इसमें एक हिंट भी है कि शायद उनको बेल मिल जाए और चूंकि वो ईद तक का इंतज़ार हो, तब ईद के अगले दिन वो फैसला पूरी तरह से लिखी जाए और 10:30 बजे के आसपास बताया जा रहा है कि कोर्ट खुलते ही फैसला सुना दिया जाएगा।
जी।
अब मामला कोर्ट में है, लेकिन इस पे राजनीति बहुत जम के हो रही है। हकीकत यही है कि नवनीत राणा जितना जेल के अंदर रहेंगी शिवसेना और उद्धव ठाकरे के लिए उतनी बड़ी मुसीबत बनती रही।
बिल्कुल बिल्कुल। एक तरफ महाराष्ट्र सरकार गलतियों पर गलती कर रही है तो वहीं अमित शाह के बंगाल दौरे से सीएम ममता बनर्जी की मुश्किलें बढ़ती दिख रही हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह तीन दिवसीय बंगाल दौरे पर 4 मई से 6 मई तक बंगाल में रहेंगे। अमित शाह का दौरा ऐसे वक्त हो रहा है जब ममता सरकार का एक साल पूरा होने वाला है और शाह के दौरे से पहले ही बंगाल में माहौल गर्म हो गया है। बीजेपी ने चुनाव के बाद हुई हिंसा को लेकर कोलकाता में शक्ति प्रदर्शन किया है, तो वहीं मतुआ समाज की गृह मंत्री से मांग है कि वो बंगाल में सीएए एनआरसी लागू करे, साथ ही बीएसएफ कैंप का भी दौरा करेंगे, जो ममता बनर्जी की मुश्किलें बढ़ा सकता है। डॉक्टर साहब, अमित शाह का ये दौरा ममता सरकार की मुश्किलें बढ़ाएगा?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को बंगाल के अंदर थोड़ी मजबूती दिखानी होगी, जो अब तक चुनाव के नतीजे के एक साल तक बीजेपी ने नहीं दिखाया। यह दौरा उस समय होना चाहिए था, प्रधानमंत्री का दौरा होना चाहिए था, गृह मंत्री का दौरा होना चाहिए, तमाम बड़े-बड़े लीडर्स का दौरा होना चाहिए था उस वक्त जब चुनाव के नतीजों के फौरन बाद हिंदू महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रहा था, जब हिंदू वोटर्स जिन्होंने टीएमसी को वोट नहीं दिया उनके घर जलाए जा रहे थे, जब उन्हें गांव से भगाया जा रहा था, लाखों की संख्या में लोग बंगाल छोड़ के दूसरे राज्यों में अपनी जान बचाने के लिए छिपे हुए थे।
जी।
तो ये जब अत्याचार हो रहा था, भारतीय जनता पार्टी ने अपने कार्यकर्ताओं को अकेला छोड़ दिया। ये जो अब शक्ति प्रदर्शन किया जा रहा है वो राजनीति से प्रेरित है। राजनीति से प्रेरित इसलिए भी है क्योंकि अब ममता बनर्जी को घेरने के लिए कि चूंकि वो प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रही हैं, तो बंगाल में किस तरह का शासन वो चला रही हैं, ये देश को बताने का काम भारतीय जनता पार्टी ने उठाया है। लेकिन हकीकत यही है कि जिस समय वहां के हिंदू प्रताड़ित हो रहे थे, उस समय भारतीय जनता पार्टी ने अपने कार्यकर्ताओं, अपने समर्थकों, अपने वोटर को बेसहारा छोड़ दिया था।
जी डॉक्टर साहब, एक तरफ ममता बनर्जी को शाह झटका देने का प्लान तैयार कर रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ केजरीवाल सरकार को हाईकोर्ट से झटका मिला है। कुमार विश्वास के खिलाफ पंजाब के रोपड़ में केस दर्ज हुआ था। उन पर आरोप है कि उन्होंने केजरीवाल के खालिस्तान से संबंध के गलत आरोप लगाए थे और उनके खिलाफ बयानबाजी की थी, जिसके बाद कुमार विश्वास ने हाईकोर्ट का रुख किया था। हाईकोर्ट ने उन्हें राहत देते हुए उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। डॉक्टर साहब, केजरीवाल के खिलाफ बोलने की सजा क्या जेल है? वैसे तो हाईकोर्ट ने इस पर रोक लगा दी है।
देखिए, चाहे वो अरविंद केजरीवाल हो, ममता बनर्जी हो, उद्धव ठाकरे हो, या भी और भी बहुत सारे लोग हैं हिंदुस्तान में जो डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी की, की डफली तो बजाते हैं, लेकिन सत्ता का दुरुपयोग करने में वो सबसे अव्वल हैं। कुमार विश्वास ने एक बात कही जो दोनों के आमने सामने हुई थी।
वो इतना बुरा लग गया कि उन्होंने अपने पुराने दोस्त के घर पुलिस भेज दिया। हाईकोर्ट मसला गया, हाईकोर्ट ने कहा कि भाई इस पर गिरफ्तारी नहीं हो सकती, गिरफ्तार नहीं होंगे वो। तो केजरीवाल का के लिए एक झटका तो जरूर है, लेकिन इससे भी बड़ी बात कि किस वजह से ये मसला इतना बड़ा बना। कुमार विश्वास ने कहा था कि खालिस्तानियों के साथ इनकी साठगांठ है मोटा मोटी।
जी,
आज क्या हुआ? केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, राघव चड्ढा, संजय सिंह, इनकी बोलती क्यों बंद है? आज पन्नू ने बाकायदा चेतावनी दी है, किसे? ये कठपुतली मुख्यमंत्री जो पंजाब में बैठा हुआ है, कि आपने ये जो हिंसा हुआ पटियाला के अंदर में, उसमें जो कुछ खालिस्तानियों को जो पकड़ा गया है, कि अगर उसके खिलाफ कोई कार्रवाई हुई तो उसका नतीजा अच्छा नहीं होगा।
भगवंत मान को। जी
इस तरह की चेतावनी पन्नू ने दी है। भगवंत मान, अरविंद केजरीवाल, संजय सिंह, राघव चड्ढा, मनीष सिसोदिया, कोई भी एक शख्स सामने आकर पन्नू के खिलाफ एक शब्द नहीं बोल पाता है। इसकी वजह क्या है, ये देश की जनता जानना चाहती है।
जी बिल्कुल। पाकिस्तान के पूर्व पीएम इमरान खान जल्द ही जेल की हवा खा सकते हैं, क्योंकि इमरान खान पर यह आरोप है कि नए पीएम शहबाज शरीफ के खिलाफ चोर चोर के नारे इमरान खान के लोगों ने लगाए थे और ईश निंदा के मामले में एफआईआर दर्ज कर ली गई है। पूर्व गृह मंत्री शेख राशिद अहमद के भतीजे को मस्जिद नबवी की पवित्रता के उल्लंघन के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। अगला नंबर इमरान खान का हो सकता है। डॉक्टर साहब, इमरान खान बुरे फंस गए हैं, जेल जाएंगे क्या?
देखिए, मैं पहले से ही कह रहा हूं कि पाकिस्तान का एक ट्रेडिशन है, आप अपने पॉलिटिकल अपोनेंट से तो लड़ सकते हैं और सुरक्षित रह सकते हैं। जैसे भुट्टो के साथ नवाज शरीफ की तू तू मैं मैं होती थी, आपसी झगड़ा होता था, लेकिन लक्ष्मण रेखा पाकिस्तान में यह है कि आप अपने पॉलिटिकल हितों को साधने के लिए अगर आपने आर्मी के ऊपर हमला कर दिया, आर्मी चीफ को आपने अगर निशाने बनाने की कोशिश की, तो आपकी, आपका जो हश्र होगा वो जुल्फिकार अली भुट्टो की तरह होगा। जुल्फिकार अली भुट्टो बड़े लीडर थे, बहुत पॉपुलर लीडर थे, उसके सामने इमरान खान कुछ नहीं है, बड़े शख्सियत थे, लेकिन यही गलती उन्होंने की थी कि उन्होंने आर्मी से पंगा ले लिया। इमरान खान कुर्सी जाने के बाद, कुर्सी जाने से पहले उन्होंने आर्मी से पंगा ले लिया। ये ईश निंदा या चोर चोर की नारेबाजी, ये सब तो बहाना है। उनको जेल में रखा जाएगा और इसमें कहते हुए बुरा लग रहा है, लेकिन जो पाकिस्तान का ट्रेडिशन हुआ है कि जो हश्र जुल्फ़िकार अली भुट्टो का हुआ, कहीं imran khan का भी वही हश्र ना हो जाए, क्योंकि आर्मी के खिलाफ वहाँ एक पत्ता भी नहीं हिल सकता।
जी।
और imran khan ने आर्मी चीफ की शख्सियत को ही गलत तरीके से पेश करने की कोशिश की, उसे पाकिस्तान को डीस्टेबलाइज करने का आरोप उन्होंने बाजवा पे लगाया है। इसकी सजा उनको ज़रूर भुगतनी पड़ेगी।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।